पूर्व नागपुर में ना जाने कब विकास दिखेगा। रास्ते पर खोदे गए गड्ढे हो या मेट्रो के निर्माण कार्य में लगे जगह जगह बैरिकेड्स हो, लोगों का जीना दुश्वार हो गया है। विकास कार्य के नाम पर पूर्व नागपुर के लोगों के साथ खिलवाड़ हो रहा है। तीन दिन पहले रोड चौड़ीकरण के लिए तोड़े गए सत्तर से अधिक मकान के मलबे को मनपा से हटाया नहीं गया। आम्बेडकर चौक से पारडी चौक तक मेट्रो के निर्माण कार्य शुरू है, जिस कारण रास्ते का डामरीकरण किया जा रहा है। रास्तों को चौड़ा करने के लिए वहां के स्थानीय लोगों के बाउंड्री दीवार को तोड़ दिया। बता दें कि वर्धमान नगर में कई बड़े व्यापारी जैसे हल्दीराम, मालू के बंगले हैं, किंतु तीन दिन से अधिक बीत जाने पर भी लोगों के मकान के बाहर दीवार का मलबा पड़ा है, जिस कारण मकान के मालिकों, व्यापारियों, राहगीरों को बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। महंगे महंगे कारों को पार्किंग में रखने में असुविधा हो रही है। सब मकान मालिकों ने अपने मकानों को पर्दे तथा टिन के शेड से ढक दिया है। चार वर्षों से पारडी फ्लाईओवर का काम पूरा किया जाना था, पर अब तक काम पूरा नहीं हो पाया। अब संबंधित प्रकल्प के नाम पर वैष्णो देवी चौक से पायलबार चौक के बीच 70 से 80 मकानों की दीवारें अप्रोच रोड के लिए शुक्रवार को तोड़ी गई थी। तीन दिन बाद भी मलबे को हटाया नहीं जा सका है। एविस जिम के पास बड़ा सा गड्ढा खोद दिया है, जिसे दुर्घटना का भय बना रहता है। रास्ते पर पड़े सत्तर मकान का मलबा भी रहवासियों के लिए मुसीबत का सबब बन गया है। मनपा कर्मचारी कुंभकर्णी नींद में हैं। संबंधित अधिकारियों का कहना है, दीवारें तोड़ने के बाद मलबा भी हटाना चाहिए था। अधिकारी से पूछता हूँ, मलबा हटाने के निर्देश दिए जाएंगे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS, nagpur.